नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। देश भर में बॉलीवुड एक्ट्रेस kangana ranaut को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि टाइम्स now में इंटरव्यू देने के दौरान कंगना ने कहा था कि देश को असली आजादी 2014 में मिली है, जिसके बाद लगातार उन्हें विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, कंगना को देश विरोधी भी कहा जा रहा है। ऐसे में अब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल तेज प्रताप यादव का भी गुस्सा देखने को मिला है। बता दें कि ट्वीट करते हुए तेज प्रताप ने बताया है कि किस तरह से कंगना ने आजाद लोगों का अपमान किया है। इतना ही नहीं, जिन लोगों ने देश को जो है आजाद कराने के लिए अपना बलिदान दिया, उन लोगों का अपमान कंगना कर रही है। इतना ही नहीं, कई तरह के आरोप भी तेज प्रताप यादव ने kangana ranaut पर लगाए हैं। आपको बता दें कि ट्वीट करते हुए तेज प्रताप यादव ने लिखा है, जब कुछ लोग अंग्रेजों से माफी मांग रहे थे तब देश के वीर फांसी का फंदा चूम रहे थे, तो यह कहकर देश को आजादी 2014 के बाद मिली है, देश के खातिर शहीद हुए स्वतंत्रता सेनानियों को तो अपमानित ना करे। अगर वह देश के खातिर बलिदान ना देते तो आज भी किसी अंग्रेज के घर में जूते चप्पल साफ कर रहे होते। इसके साथ ही एक फोटो भी तेज प्रताप यादव की तरफ से शेयर किया गया है, जिस तो आपको बता दें कि तेज प्रताप ने एक तस्वीर भी साझा की है जिसमें कंगना जूता चप्पल साफ करती हुई दिखाई दे रही हैं। आपको बता दें कि एक चैनल में इंटरव्यू देने के दौरान कंगना ने कहा था कि हमें असली आजादी 2014 में मिली है, जिसके बाद ही जो देशवासी है उनका गुस्सा देखने को मिला। अलग-अलग राजनेताओं की तरफ से प्रतिक्रिया सामने आ रही है और kangana ranaut को देशद्रोही बताया जा रहा है। लेकिन सबके बीच हम अगर bihar की बात करें तो bihar में भी कंगना का जो पुतला है वो दहन किया जा रहा है, उनके पुतले पर जूते चप्पल बरसाए जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि किस तरह से कंगना ने जो है देश का अपमान किया है। आपको बता दें कि तेज प्रताप यादव का भी गुस्सा अब देखने को मिला, जिसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से अगर हम, हमें आजादी नहीं मिली होती तो आज हम भी कहीं पर अंग्रेज के यहाँ काम कर रहे होते और जूते चप्पल ही साफ कर रहे होते। यानी कि जहां एक तरफ देश भर में kangana ranaut को विरोध का सामना करना पड़ रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ अब तेज प्रताप यादव का भी गुस्सा देखने को मिला है। ट्वीट करते हुए तेज प्रताप यादव ने बताया है कि अगर आप बलिदान नहीं दे सकती तो कम से कम आप जिन लोगों ने बलिदान दिया है उनकी इज्जत रखिए और इस तरह के बयानों से बचिए। इसके साथ ही तस्वीरें साझा करते हुए तेज प्रताप ने बताया कि अगर हमें आजादी नहीं मिली होती तो आज भी किस तरह से हम गुलाम बने रहते और अंग्रेजों की सेवा में लगे रहते। आपको बता दें कि कंगना को लगातार देश भर में विरोध का जो है सामना करना पड़ रहा है। कहा जा रहा है कि जल्द से जल्द कंगना माफी मांगे। इतना ही नहीं, पद्मश्री वापस करने की बातें भी कही जा रही है। तो ये जो पूरा बवाल है वो अब लगातार बढ़ता जा रहा है। जिस तरह से बयान kangana ranaut की तरफ से दिया गया, उसके बाद अब अलग-अलग राजनेताओं की तरफ से प्रतिक्रिया सामने आ रही है, सबका गुस्सा देखने को मिल रहा है। ऐसे में अब tejpratap yadav ने भी अपने बातें रखी और बताया है कि किस तरह से अगर हमें आजादी नहीं मिली होती तो अब भी हम अंग्रेजों के गुलाम बने रहते। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।